दोस्तों एक beginner photographer की सबसे बड़ी problem यह होती है कि उसका जो budget है वो बहुत ही limited होता है दूसरी problem यह होती है कि वो natural light के साथ साथ जो है indoor photography यानि कि studio photography को भी सीखना चाता है अब problem ही आते है कि studio photography की जो gears है especially lighting gears वो थोड़े महंगे आते हैं तो आज मैं जैपुर में आया हूँ शुपरांचू सेल्स में और यहां मैंने एक lighting setup देखा जो मुझे काफी अच्छा लगा और उसकी जो pricing उसकी जो quality है वो personally मुझे थोड़ी अच्छी लगी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस पेक पूरा video बनाऊं ताकि हमारे सबी beginner photographers भाई लोग यह थोड़ी सी help मिले थोड़ी information मिले और वो indoor outdoor के साथ जो है indoor photography को भी जल्दी से शुरू करें और studio photography को भी सीखें तो कहीं मच जाएगा इस वीडियो को आप end तक जरूर देखिए तो पहले तो नाम बता ही है ब्रैंड का Harrison है सर ब्रैंड का नाम और इसका मोडल नमबर है वो है लूशन 25 प्लस अडी और 200 वोट की यह लाइट है दो का सैट नमिल भाइक जरूर के लिए वाइक है QUE यहासर कि लिए बल्ब मिलेंगे दो ऐसी यह मले leve मिलेगे ऐत को इसके लावा दो सोट box मिलेगे एक टिकर मिलेगा साथ में कनेकी lapse और दो stand मिलेंगे आपको अचा तो अगर हम देखे हैं तो मतलब दो light है तो एक light वाट का हुआ बिल्कुल सर अचा तो ऐसे करके total power output पर वह 200 watt का मिलेगे हैं बिल्कुल सर दाइसो वाट मिल जाता आपको तो यह जो light है दोस्तों यह इसका कितना weight है अंदाजन 2.3 kg 2.3 kg का weight है तो दोस्तों आप देखे रहो light का weight वह बहुत ही हलका है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसमें इस तरह से modeling lamp आता है नीचे आप इसकी flash tube देख पा रहे हो एक सवाल मैं पूछना चाहूँगा मुकेश जी सबसे पहले क्या होता है हम lighting gears में invest तो कर देते हैं problem तब आती है जब light कभी खराब होती है या उसके parts हमें change करने पड़ता है यह मैं अपनी experience से बता रहा हूँ क्योंकि depend करता है आप कौन से brand की light यूज़ कर रहे हो वो एक अच्छा खासा खर्चा होता है तो मुझे एक चीज़ बताएं जल्दी से कि माली जी खराब होती है light तो इसका bulb का और flash tube का cost कितना है सर बल्ब जो आता है इसका शाड़े 400 रुपे के something का आएगा और flash cube जो आईगी इसकी 600 रुपे या 700 रुपे के something आईगी मतब हजार रुपे के अंदर पुरा और यह lighting का cost कितना है पुरा kit का सर इसमें दो kit आते हैं एक umbrella के साथ आता है और एक soft box के साथ आता है तो जैसे एक बताता है रहता हूं दर्शक को यह अपने लगा रखा है एक तो umbrella और एक soft box तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ एक आपको मिलरी umbrella और इसी के साथ आपको जो है दूसरा आप देख पा रहें यह stand है पर यहां पर अभी soft box लगाया हुआ है तो आपको दो umbrella मिलेगी राइड़? बिल्कुल सर शाड़े सत्राजार का kit आएगा उसमें दो umbrella मिलेगी और साड़े हैठाराजार का kit आता उसमें दो soft box मिलेगी आपको मतलब एक रुप्य अगर आप जादा खर्च करते हो तो आप umbrella की जगे यह दो soft box ले सकते हैं और यह साइस का सॉट बोक्स का 61 61 अच्छा 61 बाइ 61 का पुरा ठीक है अब जो बिगनर फोटोग्रोफर है वो चाहता है कि पोट्रेट फोटोग्रोफी ब्यूटी शॉट्स है या जोएल्री के कैमपेंस प्रोड़क्ट फोटोग्रोफी तो अगर अपन थर्ड पार्टी इसक यह अपना एक चोटा साइब ब्यूटी शॉट्स के लिए पोट्रेट फोट्स के लिए बहुत अच्छी एक लाइट शेपिंग टूल है तो इसका क्या प्राइस है और किस ब्रैंड का है सर यह पावरपेक का है ब्रैंड इसमें काफी आती पावरपेक आता है गोडएक्स आता है परस्वर आता है लाइफ ओन के आते हैं यह पावरपेक का हमने लगा रखा है जो करीब करीब चारजार रूपर के सम्तिंग है जो 80 सेंटीमेंटर रखा है तो यह अपने को लगाना हो यहां पर तो आप आसानी से इसके अंदर थोड़ा से एक बार लगा की पारे स्क्रीन पे यह बहुत ही खुबसूरस सी आप देख पार एक चोटा सा ओक्ता है स्पेशली व्यूटी शॉट्स के लिए हैट शॉट्स के लिए परफेक्ट एक लाइट शेपिंग टूर है और इसको हम आउट्डूर के अंदर भी अच्छे से यूज कर सकते हैं तो अच्छा उसके लाब यह दूसरा आप मुझे दिखाएंगी यह क्या है पूरा एक और स्ट्रिप की टाइप की फोटोग्राफिय अगर आपको करनी हो लॉंग टम शॉट वगर तो यह रेटेंगल टाइप में है सॉट्वोक्स आप इसमें इसको भी आप उसमें लगा सकते मिलते हैं एक मिनी है एक फुल है प्राइस कहा है सर यह पड़ेगा आपको 4500 रुपेगा तो दोस्तों आप देख पार है यहां पर अगर आपको किट के साथ में यह थर्ड पाटी लाइट शेपिंग टूल लेने तो यह आपको कुछ 4,000-4,000-4,000-4,000-4,000-4,000-4,000-4,000- थोड़ा कुछ आएंगे तो डिस्कॉंट मिल जाएगा तो बेस्ट प्राइस कर देंगे तो एक रांड फिकार लें दोस्तों कि आपको आपको दो लाइट शेपिंग टूल चाहे तो करीब 8,000 रुपे यह हो गया साड़े 17,000-8,000 अगर आपको चोटे शोट बोच चीए 18, तो अलमुस्त आप देखेंगे एक पूरा लाइटिंग सेटप विट टू लाइट तू स्टैंड प्लस टू सौट बोक्स अंड यह दो आपके सौट बोक्स दो लाइट शेपिंग टूल आगे एक आपका रेट्टेंगल सौट बोक्स आगया तो एक करीब मेरे इकाल से कित करना है मसलन एक चीज और पूछ हूगा क्या क्या काम कर सकते हैं दो लाइट के साथ सर आप प्रोड़क्ट फोटोग्राफी कर सकते हैं जोलेरी फोटोग्राफ कर सकते हैं कित फोटोग्राफी कर सकते हैं नॉर्मल फूड फोटोग्राफी वगर आप कर सकते हैं वेडिंग आप चाहते हैं कि आपको single चाहिए तो आप single भी उसमें ले सकते हैं आप चाहो तो दोनों भी उसमें ले सकते हैं ये ये washable रहता है कि वैसे बिल्गुल थोड़ा सा light को एक बार on करके दिखाएंगे थोड़ा सा on करेंगे एक बार तो इसका थोड़ा सा अपने को अगर डिटेल सी होगा मुकेश जैसे की इसका है रिसाइक्लिंग टाइम कितना है या इसका 1.2 सेकंड इसके अंदर फैंस वगरा लगे हैं पहले जो लाइट आती थी वो एकदम किलिकिंग के बाद काफी टाइम लेती थी रिसाइक्लिंग में और हीट हो जाती थी जल्दी इसके अंदर कुछ मोटर लगी हुए फैन टाइप लगाए हैं कंपनी न अच्छा पहले क्लिकिंग के साथ इसके फैन ओन हो जाता है लाइट को बहुत कम हीट होने देते हैं तो यह मैंने अच्छली पहली भारी सुना है नाम आपके इदर आय अच्छा में बनाती है है हम बेसिकली पंजाब से मगाते हैं और परानी है Hare Centard काफी चीज़े बनाती है slider बनाती है, stand बनाती है, काफी परकार के, फोर्ड शू वगरा, lighting आती है, portal light वगरा, video light वगरा, काफी चीज़े बनाती है, लेकिन product काफी अच्छा है, रिसन का, okay, so इसे जो है, लोग अपने wedding में भी यूज़ कर सकते हैं, तो दोस्तों, ये जो आप lighting setup है, ये एक beginner के लिए मुझे बहुत ही अच्छा लगा, अब मैं इसे बहुत सस्ता तो नहीं बुलूँगा, लेकिन बहुत महँआ भी नहीं है, एक beginner के लिए, लेकिन अगर आपको e-commerce photography का काम है, product photography का, food photography है, portrait photography है, beauty and hair photography है, या आप छोटे मूटे वीडियो बनाते हैं, products के, तो उसके लिए बहुत ही जो है, एक अच्छा खासा option है, और जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ, especially मुझे ये जो है light shaping tools, इसके बहुत पसंद आए, दोस्तों, बहुत light weight है, आप असानी से जो है indoor outdoor के अंदर, ये इस साइज का हुज़ारा साज़कूर, back साइज, तो दोस्तों, देखा आपने किसना, जो है, ये एक easy to carry है, हलांकि ये Harrison brand का ये, ये कौन सा बताया था brand? Powerpack है सरी है, Powerpack brand का है ये, तो आप इसे आसानी से कहीं भी carry कर सकते हैं, तो उमीद है दोस्तों, आपको ये वीडियो तोड़ा अच्छा लगा होगा, मैं एक आपको फोटोग्राफर भी लेकर दिखाता हूँ, चलिए, Harrison Lucent 25 Plus RD को टेस्ट करके देखते हैं, इस वक जो है, दो softworks मैंने फ्रंट पे लगाए हुए है, और पीछे की दोनों लाइट्स है, मैंने off रखी हैं, वो भी Harrison 25 Plus RD है, देखते हैं कि पिक्चर हमें कैसा मिलता है यहां पर, तो आप देख रहें कि पोट्रेट जो है, वो काफी अच्छा मिला है दोस्तों, और जो colors है, नहीं color temperature भी है, काफी stable मिला है, क्योंकि मैंने camera के अंदर सब default settings ही रखी है, तो उमीद है दोस्तों आपको इसके उपर लिवी pictures अच्छी लगी होंगी, और आपको यह product पसंद आया होगा, अब इससे जुड़ी आपको अगर जादा जान करी चाहिए, तो दोस्तों, इनका Insta ID जो है, मैंने यहां लगा दिया है, और description में इनका link मैंने लगा दिया है, तो वहाँ पे आप इनकी, इनसे inquiry कर सकते हैं इस product के बारे में, और उमीदे, वीडियो भी आपको ठीक लगा होगा, एक आखरी चीश जल्दी से पता जीजिए, क्योंकि हमारा चैनल बहुत सारे अलग अलग शहरों में भी लोग देखते हैं, तो आप जैपूर में बेस्ट हैं, तो क्या आप पैन इंडिया सप्लाई करते हैं, बगर किसी को लेना हो तो, हाँ बिल्कुल सर, हम आल इंडिया सप्लाई करते हैं, ठीक है, तो यह भाया हर जगे जो है वाया कॉरियर आपके पास पहुंच जाएगी, आपको यह product कैसा लगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बिताएगा और इसे जोड़े कुछ सवाल हो तो वो भी आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, कोशिश करोंगे जवाब देने के लिए आज के लिए इतना ही जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, थैंक्स ओर वाचिंग और शब्सक्राइब मैं चानल